नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम कवर करने जा रहे हैं राजस्थान का जो बजट है 2018-19 का। और ये क्यों कवर करने जा रहे हैं? क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। राजस्थान के बजट से क्वेश्चन आने के बहुत बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इसमें से दो या तीन क्वेश्चंस तो सेम रिपीट हो सकते हैं, ऑप्शंस भी चेंज ना हो, और ऐसा भी हो सकता है। अब देखो बजट है तो पाँच से छः क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, पर कम से कम तीन से चार क्वेश्चन तो पूछे जाएंगे इसमें से, ठीक है। तो बिना टाइम गंवाए हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, राजस्थान बजट 2018-19 में राज्य की आय में सर्वाधिक हिस्सा किसका रहा। देखो अगर ये वीडियो देखने से पहले आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है, पहले राजस्थान का जो बजट है उसका पूरा एक्सप्लेनेशन दे रखा है उसमें, वो देखिए, उसके बाद में ये आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। वैसे मैं आपको बता दूं, देखो राजस्थान का बजट जो है, राजस्थान का जो बजट है ये देखिए, ये है राजस्थान का बजट। और इसका कुल अर्थशास्त्र देखो आप, जो सबसे एक क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि राजस्थान बजट 2018-19 में राज्य की आय में सर्वाधिक हिस्सा किसका रहा। तो आय देखो ये है, आय कहाँ से आएगा, तो सर्वाधिक हिस्सा किसका रहा, आंतरिक उधार प्लस अन्य। तो आंतरिक उधार प्लस अन्य जो है, आंतरिक उधार प्लस अन्य कौन कौन से हैं, केंद्रीय ऋण, शुष्क शुद्ध सार्वजनिक लेखा, ऋणों की वसूली व विविध पूंजीगत प्राप्ति होगा। तो देखो इससे पहला जो वीडियो है उसमें मैंने ये चीज़ एक्सप्लेन कर रखी है, तो कृपया इसको देखें तो आपके बहुत अच्छे से समझ आएगा। अब मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा आगे, चलिए ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, राजस्थान में विद्युत सेक्टर में 2018-19 में कुल प्रस्तावित उद्व्यय का कितना प्रतिशत है। तो देखो राजस्थान में विद्युत सेक्टर का ये भी उसके अंदर दे रखा है, देखो तो कितना दे रखा है, ये देखो राजस्थान के अंदर विद्युत सेक्टर में ये 25.08%। तो देखो ये जो पेज है ना, ये वाला पेज, ये पेज है, ये बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसको मैंने कल एक्सप्लेन किया था, एक बार ज़रूर देखें वो वीडियो। इससे आर्थिक बजट से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। तो कितना प्रतिशत है, 25.08, ठीक है। इसका जो आंसर होगा वो होगा 25.08। उसके बाद है 2018 में कृषि व संबंध सेवाओं पर कितना परिव्यय तथा कुल उद्व्यय का कितना प्रतिशत प्रस्तावित है। तो देखो कितना प्रतिशत प्रस्तावित है, 6.25% और कितना करोड़ है, 6744 करोड़ रुपीस, ठीक है। तो ऐसे चलते हैं आगे। राजस्थान बजट 2018-19 में राजकोषीय घाटा का कितना प्रतिशत है, तो 2.98%, ठीक है। राजस्थान का प्रारंभिक बजट घाटा प्राइमरी डिफिसिट कितना है, तो वो है 6598 करोड़ रुपीस, ठीक है। राजस्थान में एक रुपये में से कितना पैसा ब्याज अदायगी के रूप में जाता है, 10.09 पैसा। ये सारे क्वेश्चंस हैं कल वाले वीडियोस से बनाए गए हैं। ये देखो क्वेश्चन कह रहा है राजस्थान में एक रुपये में से कितना पैसे ब्याज अदायगी के, देखो ब्याज अदायगी के रूप में कितना जाता है, ये रहा ब्याज की अदायगी, एक रुपये में से टेन पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है। तो this is very important. Next seventh question, Rajasthan में व्यय बंटवारे के रूप में एक रुपये में से कितना हिस्सा राजस्व के रूप में, तो राजस्व के रूप में सबसे ज़्यादा जाता है वो है sixty nine point five eight पैसे। आगे राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने 12 फरवरी 2018 को अपने बजट में भाषण में राजस्थान के लघु व सीमांत किसानों का कितना कर्ज माफ़ करने की, तो देखो पचास हज़ार रुपये कर्ज माफ़ करने की, और ये चला था अपना पचास हज़ार रुपये माफ़ करने का बजट पास किया है उसमें। आगे है प्रस्तावित बजट 2018-19 में योजना या परियोजनाओं पर कितना व्यय प्रस्तावित है, तो कितना व्यय प्रस्तावित है, एक लाख सात हज़ार आठ सौ पैंसठ पॉइंट चालीस करोड़ रुपया, ठीक है। ये सारा बजट से जो बजट का जो पीडीएफ है, इन दोनों की पीडीएफ में लिंक में दे दूंगा, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा दोनों की, उससे आप पढ़ सकते हो उसको, ठीक है। आगे क्वेश्चन, बजट 2018-19 में सबके लिए आवास योजना 2012 के तहत प्रदेश में कितने आवासों का निर्माण किया जाएगा, तो कितने आवासों का निर्माण किया जाएगा, सोलह हज़ार आवासों का निर्माण। मुख्यमंत्री जल अभियान के अंतर्गत बजट 2018-19 में कितने गांवों को शामिल करने का लक्ष्य थे, तो देखो इसमें कितना लक्ष्य है, फोर टू फोर नाइन गांवों का। आगे है बजट 2018-19 के अनुसार व्यापारियों की समस्याओं के त्वरित समाधान, सामाजिक सुरक्षा बीमा आवश्यकताओं व अधिनियमों या नियमों से संबंधित सुझाव हेतु व्यापारी कल्याण बोर्ड का गठन किया जाएगा। कितनी प्रारंभिक राशि से व्यापारी कल्याण निधि की स्थापना, तो कितने रुपए का प्रस्ताव किया गया है, दस करोड़ रुपए का प्रस्ताव किया गया है, जिससे व्यापारियों के लिए व्यापारी कल्याण बोर्ड का गठन किया जाएगा, ठीक है। आगे है राजस्थान बजट 2018-19 में दिव्यांगों के लिए क्या घोषणा की गई है, तो देखो दिव्यांगों के लिए जो घोषणा की गई है वो ये की गई है कि दिव्यांगजनों के कल्याण के लिए आकस्मिक निधि के रूप में एक करोड़ रुपए की राशि का दिव्यांग कोष का गठन किया जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन है बजट 2018-19 में घोषित लेटेस्ट योजनाएं क्या-क्या है, तो देखो पहली योजना क्या है, भैरव सिंह शेखावत अंत्योदय स्वरोजगार योजना, पचास हजार परिवारों की पचास हजार रुपये तक का ऋण चार प्रतिशत पर बिना रहन के उपलब्ध, ठीक है। ये जब हमारे रामनाथ कोविंद जी आए थे तेरह मई 2018 को, तब उन्होंने तीन घोषणाएं, सुंदर सिंह भंडारी ईबीसी योजना, भैरव सिंह शेखावत और एक और योजनाएं चलाई थी, उसमें ये बात सत्य है, ठीक है। सेकंड है आदर्श मदरसा योजना, तो ये है मदरसों के आधुनिकीकरण हेतु। तीसरा सुंदर सिंह भंडारी योजना जो है ये आर्थिक पिछड़ा वर्गों के लिए पचास हज़ार रुपये प्रोवाइड करवाएगा, पचास हज़ार परिवारों को फोर परसेंट ब्याज के लिए, ठीक है। और यूथ आइकन स्कीम क्या है, इसके अंदर राज्य के प्रतिभावान युवाओं को विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन हेतु प्रोत्साहन। तो देखो इसी इसी योजना के तहत जो कमलेश नागरकोटी है उसको पच्चीस हज़ार रुपये का आ, मतलब इसमें पैसे दिए गए थे। और पच्चीस हज़ार रुपये कमलेश नागरकोटी है वो क्रिकेट से रिलेटेड हैं, ये भी पूछा जा सकता है कि इसका संबंध किससे है, किस गेम से है। पंद्रह क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अपने एक करोड़ ऐतिहासिक अभिलेखा को का डिजिटाइजेशन कर देश का प्रथम डिजिटल अभिलेखाकार, तो कहाँ बनाया जाएगा? ये बनाया जाएगा आपका बीकानेर के अंदर। अभिलेखाकार क्या है कि जो भी चीज़ें हैं उनको डिजिटलाइज डिजिटलाइज करके और उनको दिखाया जाएगा। तो ये है राजस्थान राज्य अभिलेखाकार बीकानेर, ठीक है। आगे है राज्य की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने बजट 2018-19 में राज्य की सभी 200 विधानसभा क्षेत्रों में कितने किलोमीटर प्रति वर्ग विधानसभा क्षेत्र नवीन सड़कों का निर्माण की घोषणा। तो देखो 15 किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर और ये हर विधानसभा क्षेत्र के अंदर हो जाएगा ये। तो 200 विधानसभा क्षेत्र, 200 सीटें हैं विधानसभा के अंदर। राजस्थान में जो विधानसभा है उसके अंदर 200 सीटें हैं। तो उसके अंदर ये घोषणा की गई कि 15 इसकी जो सड़कों की डेंसिटी है वो कितनी कर दी जाएगी, 50 किलोमीटर, ठीक है। आगे है भारत बजट भाषण में राजस्थान की मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए किस आयोग के गठना गठन की घोषणा की है जो स्थायी संस्था के रूप में कार्य करेगा। तो ये ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा कौन से स्थायी संस्था की घोषणा की है, वो है राजस्थान राज्य कृषक ऋण राहत योजना या ऋण राहत आयोग, ठीक है। आगे है राजस्थान बजट एटीन नाइनटीन में कहाँ नया मेडिकल, तो कहाँ खोला जाएगा, धौलपुर में नया मेडिकल खोला जाएगा। उसके अलावा जो पहले कृषि आधारित सेवाओं के लिए पाँच लाख रुपए देते थे प्रतिवर्ष, उसको कर दिया कितना अब साढ़े सात लाख रुपए, ठीक है। फिर है बजट एटीन नाइनटीन में कहाँ मेवाड़ भील कोर बटालियन की स्थापना की जाएगी, तो कहाँ की जाएगी, बांसवाड़ा के अंदर, ठीक है। राजस्थान बजट 2018 में 18-19 में लोक देव देवताओं की नई पनोरमा की घोषणा की है। देखो ये ये तो क्वेश्चन है, इसमें से तो मैं गारंटी दे सकता हूँ एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। मतलब क्वेश्चन ऐसे नहीं आएगा कि राजस्थान बजट एटीन नाइनटीन में लोक देवताओं की नई पनोरमा की घोषणा की है, कौन कौन से हैं, ऐसे भी पूछा सकता है। उसके अलावा ना इनको मैचिंग करने की राजा जो राजा भरतरी का है पैनोरमा वो कहाँ है, आपको दे दिया कि राजा भरतरी सामने दे दिया पुष्कर, आपको दे दिया महाराणा कुंभा माल्यावास मुरिया, सामने दे दिया मालासेरी, तो ऐसे पूछा सकता है। तो ये जो सीक्वेंस है इसमें आंसर होगा उपरोक्त सभी सही हैं। तो इसका जो आंसर है वो ये है, राजा भर्तृहरि जो हैं वो अलवर से हैं, मतलब इनका जो पनोरमा बनाया जाएगा राजा भर्तृहरि जी का वो अलवर में बनाया जाएगा। भगवान देवनारायण जी का उनका मालासेरी में बनाया जाएगा। तो ये जो है सारे इंपॉर्टेंट है। कहाँ कहाँ छः पैनोरमा बनाने की घोषणा की है बजट के अंदर, ठीक है। आगे बजट एटीन नाइनटीन में राज्य के आदिवासियों की बिचौलियों से मुक्त कराने के लिए कहाँ वन उपज मंडी खोल यार्ड खोलने की घोषणा की है। देखो क्या होता था कि आदिवासी इलाकों में अब ज़्यादा पढ़े लिखे तो होते नहीं हैं, तो क्या करते ये बीच में बिचौलिए क्या करते सस्ते दामों पे ख़रीद के और महंगे दामों पे बेचते। तो इनके मुक्ति के लिए क्या कर रहे हैं अब मंडी यार्ड खोलने की घोषणा की है। और ये कहाँ खुलेंगे, कोटड़ा, सलूम्बर और गोगुंदा, ठीक है, कोटड़ा, सलूम्बर और गोगुंदा यहाँ पे खुले जाएगा। आगे प्रस्तावित बजट एटीन नाइनटीन में पूंजीगत प्राप्तियों में सर्वाधिक हिस्सा किसका है? तो प्रस्तावित बजट में पूंजीगत प्राप्तियों में सर्वाधिक हिस्सा किसका है, ये देखो आप, प्राप्ति, आप प्राप्ति देखो, ये होगा प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति की बात, राजस्व प्राप्तियां, ये संशोधित अनुमान है और ये बजट का अनुमान है। सबसे ज़्यादा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, लोक ऋण, ठीक है। देख लिया एक बार बजट अच्छे से। चलो आगे चलते हैं आप क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बजट 2018-19 में पशुधन से संबंधित घोषणाओं को निम्न कूटों की सहायता से संबंधित उत्तर कीजिए। तो सही पहला क्या है, बजट 2018-19 में प्रत्येक जिले में एक नंदी गौशाला खोलने का प्रावधान है, बिल्कुल सही बात है। बजट में बायोगैस प्लांट लगाने के लिए गोपालन विभाग द्वारा प्रति गौशाला लागत का पचास प्रतिशत अथवा अधिकतम चालीस लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा, ये भी बजट में लिखी हुई चीज़ है। उसके बाद में बजट में ऊँटनी के दूध का प्रसंस्करण कहाँ खोला जाएगा, जयपुर में एक मिनी प्लांट खोला जाएगा। बजट में गौशाला के चारों पशु आहार के लिए वर्तमान नब्बे दिन की सहायता को बढ़ाकर एक सौ अस्सी दिन कर दिया गया है, तो चारों सही है। इसमें है कि खेल सुविधा को बढ़ाने के लिए यहाँ पे राज्य क्रीड़ा संस्थान कहाँ पे खोला जाएगा, झुंझुनू में खोला जाएगा। बजट एटीन नाइनटीन में बूंदी जिले के झीला जी झाली जी का जो बराना वृहद पेयजल परियोजना चालू करने की घोषणा की है। इस परियोजना का किस क्षेत्र के 72 गांवों को लाभ सुनिश्चित होगा? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट लगता है क्वेश्चन।
छब्बीसवां क्वेश्चन, इसको देख लेना अच्छे से कि बजट इसमें क्या किया गया है कि पानी के लिए एक परियोजना चलाई गई है और वो किस क्षेत्र के बेहतर गांवों को लाभ होगा उससे। तो किस क्षेत्र के केशोराय पाटन के क्षेत्र हैं, उनके लोगों को यहाँ पे लाभ होगा। उसके बाद है बजट एटीन नाइनटीन में राज्य सरकार के विजन 2020 में कितने सेक्टरों को प्राथमिकता प्रदान की है? तो देखो कितने सेक्टरों को प्राथमिकता प्रदान की है। पहला सेक्टर है निवेश बढ़ाना, बेरोजगारी कम करना, अर्थव्यवस्था में सुधार, शिक्षा में सुधार और स्किल डेवलपमेंट। देखो अब अभी चलो क्या चल रहा है, चुनावी माहौल चल रहा है, कहीं भी जाके आप लोगों से पूछोगे कि भाई वोट किसको देना है, ठीक है, तो वो क्या कहेगा बंदा या बंदी जो भी हो, वो क्या कहेंगे कि भाई एक तो बेरोजगारी तुम कम करो, एक हमारा जो अर्थव्यवस्था है यहाँ पे सड़कें वड़कें बनी हुई नहीं है, हमारा सिस्टम जो है उसको इम्प्रूव करो, एजुकेशन इम्प्रूवमेंट करो, और ये तीन चीज़ें लोगों को चाहिए। अब सरकार को तो निवेश बढ़ाना है, मतलब या तो बाहरी कंपनियां आए यहाँ पे रोज़गार तभी बढ़ेगा निवेश बढ़ाएंगे तो, और स्किल डेवलपमेंट करो, ठीक है। तो ये पांच सेक्टर्स के लिए प्राथमिकता प्रदान की है विजन 2020 के अंदर, ठीक है। तो आपको तो सिर्फ ये याद रखना है कि कितने सेक्टर्स में है प्राथमिकता प्रदान, पांच सेक्टर में। राज्य में अब तक कितनी बार ग्राम का आयोजन हो चुका है? तो जी आर ए एम ग्राम, इसका कितनी बार हो चुका है? तीन बार, ठीक है। और इसकी जो फुल फॉर्म है ग्राम की वो है ग्लोबल राजस्थान एग्रीकल्चर मीट। तो और राजस्थान सरकार ने राज्य में कृषि विकास को बढ़ावा देने के लिए तथा कृषकों को आधुनिक तकनीकों से परिचय करवाने के लिए ग्राम का तीन बार आयोजन करवाए चुके हैं। और कब सबसे पहले कहाँ हुआ था? जयपुर में, फिर कोटा में, और इस बार ग्राम का उदयपुर में हुआ था, ठीक है। और इसका क्या हेल्प करते हैं, इससे क्या करते हैं कि लोगों से, जो किसान हैं उनसे आ, बिल्कुल सीधा संवाद किया जा चुका है। इसमें दो लाख किसानों से सीधा संवाद, मतलब बातचीत कर जा चुके हैं हम दो लाख लोगों से। और ये बताया जाए, अब देखो आगे क्वेश्चन क्या किया जा रहा है, क्या कह रहा है कि बजट 2018-19 में 600 करोड़ रुपए की लागत वाली ब्राह्मणी बनास योजना से कौन से जिले लाभान्वित होंगे? देखो जयपुर के अंदर अगर आप गए हों, वहाँ पे एक अमीन शाह का नाला है, जो वहाँ पे एक नदी है द्रव्यवती नदी, और उसी नदी पे ये ब्राह्मणी बनास योजना है वो चालू की जाई है। तो इससे लाभ होने वाले एक जयपुर तो होगा ही होगा इसका मतलब, ठीक है। और ये कहाँ से कहाँ जो नदी है वो कहाँ से आ रही है, तो जब आप मैप में देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जयपुर, अजमेर और टोंक ये तीन ज़िले हैं जो ब्राह्मणी बनास परियोजना से लाभान्वित होंगे।
जीका से वित्त पोषित Rajasthan water sector livelihood improvement project से कितने जिलों में संचालित, ये कितने जिलों में संचालित है? तो सिक्सटीन जिलों में ये संचालित है, ठीक है। फिर है राजस्थान में दिसंबर 2017 तक कितनी मेगावाट सौर ऊर्जा क्षमता, ये पूछा नहीं जाएगा, ये इसलिए नहीं पूछा जाएगा क्योंकि अभी लेटेस्ट, ये थोड़ा पुराना हो गया, ये लेटेस्ट क्या हुआ है कि छबड़ा थर्मल पावर प्लांट चलाया गया है, जिससे राजस्थान की जो है कैपेसिटी, जो ऊर्जा क्षमता की, वो बढ़ चुकी है। तो अब ये पूछा जा सकता है कि छबड़ा पावर की कितनी कैपेसिटी हो गई, तेईस सौ के समथिंग उसकी अकेले की हो गई है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद में यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रचलित मूल्यों पर राजस्थान में प्रति व्यक्ति आय कितनी है। देखो प्रचलित मूल्यों पर पूछता है तो है एक लाख पाँच सौ इक्यावन रुपये, और अगर आपको बेस ईयर के अकॉर्डिंग पूछता है तो है छिहत्तर हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये। कल मैंने जो वीडियो बताया था उसमें छिहत्तर हज़ार एक सौ छब्बीस वो कौन सा बताया था, ये देखो आप। <clears throat> जब आप यहाँ पे देखते हो प्रति व्यक्ति आय स्थिर कीमतों के अकॉर्डिंग देखते हो तो छिहत्तर हज़ार एक सौ छियालीस, और प्रचलित कीमतों के हिसाब से एक लाख पाँच सौ इक्यावन, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है प्रचलित कीमतों के अकॉर्डिंग, तो आंसर क्या होगा, एक लाख पाँच सौ इक्यावन, ठीक है। इसके अलावा यहाँ एक्सप्लेनेशन है कि राज्य में 2017-18 में स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय कितनी है, छिहत्तर हज़ार एक सौ छियालीस, और दूसरा जो आपका यहाँ पे प्रचलित मूल्यों पे कितना होगा, एक लाख पाँच सौ इक्यावन। पिछले साल का जो है ये दे रखा है। इसके बाद में 2017-18 में कुल खाद्यान्न उत्पादन की कितनी संभावना है, तो कितनी संभावना है, दो सौ पच्चीस पॉइंट बयासी लाख टन की। ये भी आप यहाँ देख सकते हो। खाद्यान्न उत्पादन में जब हम जाते हैं, ये देखो कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना है दो हज़ार सत्रह अठारह, ये दो हज़ार सत्रह अठारह, और कितना है दो सौ पच्चीस पॉइंट बयासी, ठीक है। और यूनिट क्या है, लाख मैट्रिक टन। और 2017-18 के दौरान खाद्यान्न का कुल उत्पादन दो सौ पच्चीस पॉइंट बयासी लाख मैट्रिक रुपए होने की संभावना है, जो कि कृषि वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के दो सौ इकतीस पॉइंट चार लाख मैट्रिक टन के होने की तुलना में 2.26 प्रतिशत की कमी को दर्शाता है। देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि पिछले साल की तुलना में कितना अगर ज़्यादा हुआ है कम हुआ है, तो खाद्यान्न उत्पादन कितना इस बार कम हुआ है। बारिश अच्छी हुई नहीं है राजस्थान में, तो फसलों की जो पैदावार है वो कम हो गई, खाद्यान्न उत्पादन कम हो चुका है। अगर हम इंडिविजुअल बात करते हैं खरीफ के अंदर, तो खरीफ का उत्पादन 89.47 लाख है, जो कि पिछली बार कितना था 82.90। तो इसमें तो चलो बढ़ावा हुआ है, ठीक है, खरीफ की फसल में तो बढ़ावा हुआ है। खरीफ की फसल मत कौन सी होती है, बाजरा वाला सीजन, जैसे जो जुलाई अगस्त में बोई जाती है। और जो रबी की फसल है उसके अंदर 2016-17 में था ज़्यादा 148.89, तो इस बार कितना हुआ 136.35, इस बार 8.39 कम हुआ। तो ओवरऑल जो है 2.26 परसेंटेज की कमी आई है। आगे है वर्ष 2017-18 में राजस्थान में कुल कितना लाख टन दलहन उत्पाद होने की संभावना है? तो दलहन उत्पाद की संभावना है 35.30 लाख टन। और 2017-18 में क्या है कि खरीफ दलहन का उत्पादन अठारह पॉइंट चौरानवे लाख टन और रबी दलहन का उत्पादन 16.36 लाख होने का अनुमान है। तो टोटल जो है fifty seven point double four lakh ton, और इसके अंदर खरीफ और रबी का अलग-अलग दिया गया है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन राजस्थान में गेहूं के लिए कितने जिलों में लागू किया गया है? तो खाद्य सुरक्षा मिशन है चौदह जिलों में लागू किया गया है और इसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार का जो प्रस्तावित जो पैटर्न है कि कौन कितना इन्वेस्टमेंट करेगा, तो साठ प्रतिशत तो केंद्र सरकार करेगी और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार करेगी। और जो गेहूं के लिए चौदह जिले या फिर मोटे अनाज वाली फसलों के लिए कितने में, बारह जिलों में। इस मिशन के अंतर्गत प्रमाणित बीजों का वितरण, उन्नत उत्पादन, तकनीकी का प्रदर्शन, समेकित पोषण प्रबंधन, जिप्सम समिट कीट प्रबंधन, कृषि यंत्रों, पंप सेट आदि महत्वपूर्ण कार्य है। तो बहुत से कार्य चलाए गए हैं इसमें, ठीक है। अच्छा, मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पे स्टॉप करता हूँ वीडियो, इसको कंटिन्यू करता हूँ आगे अगले वीडियो में। थर्टी सिक्स से मैं अगले वीडियो में कंटिन्यू करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा वीडियो वरना, ठीक है। तो अगली वीडियो देखें ज़रूर।